Top thirty exchange listing, ये है सबसे बड़ी खबर जो कि Lovely inu टोकन के इकोसिस्टम की तरफ से आ रही है। तो क्या 30 सितंबर को आप सभी को 10,000 परसेंट का प्रॉफिट होने वाला है Lovely inu के इकोसिस्टम के टोकन्स की तरफ से? यहाँ पे बेसिकली दोस्तों मैं इकोसिस्टम वर्ड इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि टोकन चाहे हाइडियस हो या फिर लवली हो या फिर डॉक्टर स्कल हो, तीनों ही तीनों Lovely inu के ही इकोसिस्टम से आने वाले टोकन है। तो दोस्तों क्या 30 सितंबर को ये जो टॉप 30 एक्सचेंज लिस्टिंग है उसके माध्यम से आप सभी को 10,000 परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा? क्योंकि अभी अगर आप हाइडियस टोकन के ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप में जाके चेकआउट करोगे तो अपडेट वहां पे कर दिया गया है, कौन सी है ये एक्सचेंज और कब लिस्टिंग होने वाली है, कितना प्रॉफिट होगा, पूरी जानकारी विथ रियलिटी एंड फैक्ट दोस्तों इसी वीडियो में बताऊंगा। बहुत ज़्यादा रिसर्च और एनालिसिस के बाद वीडियो लेके आ रहा हूं। बस आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है दोस्तों, बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद वीडियो बना रहा हूँ, अगर आप सभी अपना थोड़ा सा प्यार और थोड़ा सा सपोर्ट हमारे साथ शेयर करते हैं तो दिल से बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है दोस्तों। तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन को जरा क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दीजिएगा, क्योंकि हम आप सभी के लिए एक्सक्लूसिव क्रिप्टो कंटेंट रेगुलरली लेके आते रहते हैं दोस्तों। और अगर आप सभी यहाँ पे Lovely inu कॉइन की परफॉर्मेंस को देखिएगा, जो आप सभी को कभी एक्चुअली में बताया ही नहीं जा रहा दोस्तों, आप सभी से हमेशा से छुपाया जा रहा है, जहाँ की आप सभी को एक डॉलर का सपना दिखाया जा रहा है। बेसिकली अभी हम इसे सपना ही माने तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अगर हम कॉइन की परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले 10 दिन की अगर आप परफॉर्मेंस को देखिएगा तो आप हैरान होने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि ये Lovely inu टोकन अगस्त के महीने में आप सभी को ऐसी प्रॉफिट जनरेट करके दे रही थी जहां की टोकन डंप ही नहीं हो रही थी, सिर्फ और सिर्फ पंप हो रही थी। बट जैसे सितंबर का महीना आया, डॉक्टर स्कल ने पंप दिखाया, मार्केट में हाइप क्रिएट हुई, बट उसके बाद Lovely inu सितंबर के मिड से तो पंप करना ही बंद कर दिया और उसके बाद लगातार डंप कर रही है टोकन। और अगर पिछले 10 दिन का आप डेटा उठा के देख लेंगे तो आप कहेंगे भैया क्या ये वही टोकन है जो अगस्त में इतना अच्छा प्रॉफिट दे रही थी और सितंबर आते आते, जबकि मार्केट दोस्तों अगर देखिएगा ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट को तो इतनी भी ज्यादा खराब मार्केट नहीं है जितनी ज्यादा Lovely inu खराब परफॉर्मेंस हमें निकाल के दे रही है। तो दोस्तों आगे क्या हो सकता है ये हो जाता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि अभी जो डेटा आप सभी के सामने है वो बहुत ही भयानक है और इसमें बहुत सारे इन्वेस्टर्स को बहुत ज्यादा नुकसान भी हुआ है, जहां की लोग हाइडियस टोकन से एक्सपेक्ट कर रहे थे फर्स्ट डे 100 टाइम्स प्रॉफिट देने का, 10 टाइम्स को तो लोग कुछ समझ ही नहीं रहे थे। बट जब लॉन्च हुई तो बहुत सारे लोगों की तरफ से ये कंप्लेन किया गया कि लिक्विडिटी पूल में कुछ दिक्कत की गई थी, जहां की लिक्विड में कम लिक्विडिटी ऐड की गई थी। दोस्तों ये सारी जानकारी पे हमने अभी रिसर्च नहीं की है, बट अगर आप सभी नीचे कमेंट कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपना थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट दिखाइएगा, तो मैं बेसिकली इसी चीज पे रिसर्च करके आप सभी के सामने सच्चाई को लेके आने की कोशिश करूंगा। बट अगर आप सभी डिमांड करेंगे तभी ये काम हो सकता है, क्योंकि अगर मैं सच्चाई को लेके भी आ जाऊं और अगर आप सभी सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर बात नहीं बनने वाला। अगर आप सभी सपोर्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों अगर आप देखिएगा एक्चुअली में तो यहाँ जो हाइडियस टोकन थी उस पर बेसिकली बहुत बड़ी हाइप क्रिएट की गई थी, क्योंकि डॉक्टर स्कल जो था वो बेसिकली अगर आप देखिएगा तो हाइडियस टोकन के एडवर्टीजमेंट के लिए एक बहुत अच्छा साधन था, जहाँ की हाइडियस टोकन की प्री सेल में 90 मिनट में टोकन आउटसोल्ड हो गई और उसके बाद इस तरीके का गंदा रिटर्न किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो इस सब के पीछे का कारण क्या, अगर ये आप सभी जानना चाहते हैं तो जरा कमेंट सेक्शन में अपना प्यार और सपोर्ट दिखाइए, यूनिटी दिखाइए। अगर आप सभी एक साथ यूनिटी दिखाएंगे तो मैं जरूर से वीडियो लेके आ जाऊंगा। अब आ जाते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात पे, टॉप थर्टी एक्सचेंज लिस्टिंग क्या है और इससे आप सभी को कितना प्रॉफिट देखने को मिल सकता है तीस सितंबर को। देखिए दोस्तों, इस पार्ट पे जाने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ, Lovely inu पंप कभी भी कर सकती है और ये बिल्कुल भी फिक्स नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली Lovely inu को पंप करने के लिए किसी होल्डर्स या किसी व्यक्ति की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। क्योंकि आपने देखा था दोस्तों Lovely inu जब पंप कर रही थी तो अचानक से बहुत स्पीड से पंप कर रही थी, तो अगर लगातार इन्वेस्टमेंट होने लग जाएगी तो Lovely inu हो या फिर हाइडियस हो या फिर डॉक्टर स्कल हो, कभी भी पंप करके दिखा जाएगी आप सभी को, क्योंकि मीम टोकन से ज़्यादा इन्वेस्टर्स की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी इन्वेस्टर्स में बहुत अच्छी पंपिंग हो जाती है और डेवलपर चाहे तो खुद से भी पंपिंग कर सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा लोगों को डाउट हो जाता है कब हो जाएगी पंपिंग, तो पंपिंग का कोई ठिकाना नहीं दोस्तों, हो सकता है तीस तारीख को पंपिंग हो जाए, बट एक्चुअली में जो डेटा निकल के आ रही है उसके माध्यम से अगर आप देखिएगा तो जब पांच एक्सचेंज पे लिस्टिंग होने के बाद पंपिंग नहीं हुई तो ये जो टॉप थर्टी एक्सचेंज है दोस्तों ये बेसिकली प्रोबिट एक्सचेंज है। चलिए मैं आपको डेटा दिखा देता हूँ। और जैसा कि आप सभी देख सकते हैं हम आ चुके हैं सीधे सीधे हाइडियस टोकन के ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप में, जहां कि आप सभी देख सकते हैं अभी भी चैट को म्यूट करके रखा गया है, क्योंकि बेसिकली नेगेटिविटी इतनी ज़्यादा है लोगों में, लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान भी हुआ हुआ है, इसलिए लोग जब बार बार यहाँ पे पूछ रहे हैं तो कई लोगों को बैन भी किया गया है। और ऐसे मेरे पास रिपोर्ट्स भी आए हैं दोस्तों कि जब लोग क्वेश्चंस पूछ रहे थे तब भी लोगों को बैन कर दिया गया। तो ऐसा मैं नहीं जानता ऐसा क्यों कर रहे हैं, बट अगर एक्चुअली हम अपडेट को देखा तो यहाँ पे बताया जा रहा है टॉप थर्टी ग्लोबल एक्सचेंज लिस्ट होने वाली है हाइडियस टोकन। तो ये टॉप थर्टी एक्सचेंज का मतलब क्या है, यहाँ पे बेसिकली दोस्तों प्रोबिट ग्लोबल पे हाइडियस टोकन तीस सितंबर को लिस्ट होने वाली है। जब बिटमार्ट जैसी एक्सचेंज पे लिस्ट होने के बाद हाइडियस टोकन ने पंप नहीं दिखाया तो क्या प्रोबिट पे दिखा सकती है? ये जरूर से आप सभी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। बेसिकली दोस्तों अगर हम Lovely inu की एक सबसे खराब आदत को देखें जो मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा खराब लगी, उस दिन मैंने आपको एडमिन का ऑफिशियल ट्वीट भी ऑफिशियल मैसेज दिखाया था दोस्तों, जहाँ की एडमिन ने अपने टेलीग्राम ग्रुप में खुद से कहा था कि एक बहुत बड़ी एक्सचेंज लिस्टिंग की अपडेट आने वाली है, Lovely inu के ग्रुप में कहा गया था। बस उस अपडेट को लोग लगता है भूल भी गए क्योंकि दो तीन दिन का टाइम निकल गया। और दोस्तों उस अपडेट की बात छोड़िए, अभी आप हाइडियस टोकन के अगर ग्रुप में जाइएगा तो हाइडियस टोकन के भी ग्रुप में आपको एक एक्सचेंज लिस्टिंग के रिगार्डिंग जानकारी दी गई थी, बट उस पर भी अभी तक कोई अपडेट निकल के नहीं आया। कॉइन मार्केट कैप, कॉइन जियो को की तो बात ही भूल जाइए, कोई अपडेट ही नहीं आ रही है उसके रिगार्डिंग। अब यहाँ पे अगर हम प्रोबिट की बात करें तो इतने सारे नेगेटिव सिनेरियो को देखने के बाद दोस्तों ऐसा नहीं लगता है कि टोकन पंप करेगी। बट यहाँ पे बट मैं इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि यहाँ पे जो चांसेस है वो डेवलपर के पास भी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि डेवलपर ही खुद अगर इन्वेस्ट करना चालू कर दे तो कोई भी टोकन पंप कर जाएगी। इसलिए एश्योरिटी तो नहीं है दोस्तों कि पंप करेगी या नहीं करेगी, कुछ भी करके दिखा सकती है। अगर Lovely inu को अपने थर्ड आईएलओ में अगर एक अच्छा पंप जनरेट करवाना होगा तो Lovely inu इस टोकन को जरूर से पंप करवाएगी। बट अगर थर्ड आईएलओ के लिए अच्छी प्लानिंग नहीं है तो फिर इस टोकन का पंप होना मुश्किल है दोस्तों। आप सभी Lovely inu के इस स्ट्रेटेजी के बारे में क्या सोचते हैं जरूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। और अगर प्रैक्टिकली हम प्रोबिट एक्सचेंज को देखें तो चलिए मैं आपको एक नजरिया प्रोबिट का भी दे देता हूं। और हम आ चुके हैं कॉइन जियोको के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे, जहां पे चलिए हम प्रोबिट एक्सचेंज को भी देख लेते हैं कितनी बड़ी एक्सचेंज है और उससे कितना बड़ा पंप आ सकता है। तो मैं बेसिकली यहाँ पे प्रोबिट लिख के सर्च कर रहा हूँ दोस्तों, और यहाँ पे प्रोबिट ग्लोबल के नाम से एक्सचेंज आ चुकी है और मैं बेसिकली इस पर क्लिक कर देता हूँ। और जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया, यहाँ पे एक्सचेंज के रिगार्डिंग पूरी डिटेल निकल के सामने आ जाती है, जहाँ कि आप सभी को अभी तुरंत दिख जाएगी कि ये कितनी बड़ी एक्सचेंज है और कितने नंबर पे रैंक करती है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी कॉइन जियोको पे ये सिक्सटी फिफ्थ नंबर पे रैंक कर रही है, जहाँ की अगर ट्रस्ट स्कोर की हम बात करें तो सेवन आउट ऑफ टेन का ट्रस्ट स्कोर इन्हें कॉइन जियोको पर मिला हुआ है। तो बेसिकली अगर हम देखें तो दोस्तों इतनी भी बड़ी एक्सचेंज नहीं है कि यहाँ लिस्ट होने से इतना बड़ा पंप आ जाए, क्योंकि कॉइन जियोको पे बिटमार्ट जो है थर्टीन्थ नंबर पे रैंक करती है और जब बिटमार्ट पे लिस्ट होने के बाद पंप नहीं आया तो मुझे नहीं लगता है प्रोबिट पे लिस्ट होने के बाद पंप आएगा। बट दोस्तों अगर यहाँ पे सीधे सीधे एक सबसे बड़ी बात की मैं बात करूँ तो वो ये है दोस्तों, अगर Lovely inu या फिर Hideous टोकन के डेवलपर चाहे कॉइन को पंप करना तो फिर ये कॉइन क्यों ना सबसे लास्ट वाले एक्सचेंज पे लिस्ट हो तब भी पंप कर जाएगी, क्योंकि आपने देखा है Lovely inu ने पहले कैसे पंप दिखाया। Hideous नहीं दोस्तों, डॉक्टर स्कल ने शुरुआती दिनों में किस तरीके का पंप दिखाया और अब Hideous हो सकती है कुछ दिनों के बाद आपको वैसे ही पंप दिखा दे। बट दोस्तों एक जो फाइनल वर्डिक्ट रहती है कॉइन के बारे में वो मैं जरूर से दे देना चाहता हूँ। अगर आप Hideous टोकन को लेकर लॉस में हो तो बेसिकली दोस्तों लॉस में सेल ऑफ करके कोई फ़ायदा होता नहीं है, तो होल्ड कर लीजिए, हो सकता है आगे चल के अगर पंप कर जाए, क्योंकि अगर Lovely inu फ्यूचर के बारे में सोच रही है तो Lovely inu को पंप करवाना ही पड़ेगा टोकन को, क्योंकि अगली आईएलओ लॉन्च पैड के लिए उन्हें अगर तैयारी करनी है तो उनकी ये वाली जो लॉन्च पैड सेशन रही है इसमें पंप करवाना जरूरी हो जाता है। तो अगर Lovely inu फ्यूचर का सोच के आई है तो जरूर से टोकन पंप करेगी, बट अगर एक शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए आई हुई है तो फिर कुछ कहा नहीं जा सकता है दोस्तों, क्योंकि अभी आप सभी ने देखा ये जो प्रोबिट ग्लोबल एक्सचेंज है ये कैसे बिटमार्ट से कंपेयर कर रहा है और बिटमार्ट इससे काफ़ी बड़ा एक्सचेंज है, जहाँ की वो थर्टीन्थ या फिर फोर्टीन्थ नंबर पे यहाँ कॉइन जियोको पे रैंक करता है दोस्तों। और मैं बेसिकली चेक कर रहा हूँ और यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दोस्तों बिटमार्ट का नाम कहाँ पे है, बिटमार्ट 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 एक बार सर्च कर लेता हूँ दोस्तों, बिटमार्ट कहाँ पे रैंक कर रहा है इस वक्त।
और जैसा कि आप सभी देख सकते हैं दोस्तों, डिटेल्स आप सभी के सामने है, बिटमार्ट किस नंबर पे रैंक कर रहा है, किस पोजीशन पे है कॉइन जियो पे, और पोजीशन अभी 32 आ चुका है दोस्तों बिटमार्ट का। तो बहुत तेज़ी से पोजीशन नीचे आया बिटमार्ट का, ऐसा क्यों हुआ ये तो पता नहीं दोस्तों, लेकिन अभी भी देखिएगा तो प्रोबिट से बिटमार्ट काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस अभी भी दे रही है, जहाँ की बिटमार्ट पे लिस्ट होने के बाद इतना बड़ा पंप नहीं आया। तो मैं नहीं एक्सपेक्ट करता है कि प्रोबिट पे लिस्ट होने के बाद टोकन पे इतना बड़ा पंप आ सकता है। बाकी आप सभी इस टोकन के बारे में क्या सोचते हैं जरूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप सभी Lovely Inu, डॉक्टर स्कल या फिर हाइडियस टोकन की एक्चुअल एनालिसिस चाहते हैं, पूरी फ्रॉम हिस्ट्री से लेकर अब तक की पूरी डिटेल चाहते हैं, तो जरूर से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। हम कोशिश करेंगे आपको हर एक बारीक डिटेल बताए क्या हुआ है अब तक और क्या हो सकता है आगे, किस तरीके से गेम चल सकती है, किस तरीके से टोकन आगे बढ़ सकती है, पूरी जानकारी आप सभी को बताने की कोशिश जरूर से रहेगी हमारे तरफ से। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you very much for watching the video my dear friends.